दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या रॉल्स रोयस की कारे चोरी हो सकती है या नहीं और अगर चोरी नहीं हो सकती तो इसके लिए रॉल्स रोयस ने अपनी कारों में कौन से फीचर दिये है यह बताऊंगा वैसे तो Rolls Royce की कारें अपनी लगजूरिय सुविदाओं के लिए ज्यादा जानी जाती है लेकिन आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके सिक्क्योरिटी के बारे में वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आखी Rolls Royce की कारों में ऐसे कौन से फीचर है जिसकी वज़े से इन कारों को चोरी करना लगबग नामुप्मिन सा होता है अगर आपको जानना है कि Rolls-Royce की कारों में कौन सी टेकनोलोजी का इस्तमाल होता है और ये टेकनोलोजी कैसे काम करती है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना Rolls-Royce ने अपनी कारों को चोरी से बचाने के लिए SUVT टेकनोलोजी को डेवलोप किया है अब ये SUVT टेकनोलोजी क्या है? SUVT टेकनोलोजी का मतलब है कि Stolen Vehicle Tracking Technology इस टेकनोलोजी की मदद से अगर Rolls-Royce की कोई भी गाड़ी मूव कर रही है तो उसे 10 मीटर की रेंज में लॉक किया जा सकता है मतलब के कार के मालिक को गाड़ी के हर सेकेंड के मूव की खबर होती है मान लिजी अगर किसी ने बहुत चाला किसे कार को चोरी कर भी लिया फिर भी इसमें Engine Start Inhibition नाम का एक फीचर होता है इस फीचर की मदद से कार का मालिक चलती हुई गाड़ी का Engine Burn कर सकता है और ऐसा करने से गाड़ी वहीं पर रुख जाएगी और ऐसे में गाड़ी को identify किया जा सकता है और चोर को भी पकड़ा जा सकता है अब आपके दिमाग में ये प्रशना जरूर आ रहा होगा कि अगर कोई गाड़ी के Engine को चालू कि ये बगर ही कोई सी ट्रक पर या फिर कोई और तरीके से ले जाए तो क्या होगा ऐसे में Rolls Royce का Two Away नाम का एक फीचर है जिसमें अगर आपकी गाड़ी का Engine बन है और फिर भी आपकी गाड़ी Move कर रही है तो इसका message उसके Owner को बेजा जाता है और कार को आप GPS की मदद से आसानी से ट्रेक कर सकते हो इसका मतलब है कि अगर आपकी गाड़ी को कोई स्टार्ट किये बगर भी ले जा रहा है फिर भी आप उसे पकड़ सकते हो अब आपके दिमाग में ये प्रशना आ रहा होगा कि आजकल तो चूरिया बहुत एडवांस हो चुकी है जैसे फिल्मों में दिखाया जाता है कि गाड़ी की सिस्टम को हैक करके गाड़ी को चूरी किया जा सकता है लेकिन Rolls Royce की कारे इसके लिए भी तयार होती है इसके लिए Rolls Royce की कारों में टेमपर अलर्ट हैकिंग सिस्टम होती है इस सिस्टम में अगर गाड़ी के किसी वायर के साथ या फिर उसकी सिस्टम के साथ छेटखानी होती है तो उसका अलर्ट उसके ओनर के पास तूरंट पहुँच जाता है अगर गाना सुनने के लिए सिर्फ पैन ड्राइव लगाया जाया फिर भी ऐसा अलर्ट उसके ओनर के तक पहुँच जाता है दोस्तो अब तक तो आपको ये पता चली गया होगा कि रॉल्स रोइस अपने कार के लुक और बिल्ट क्वालिटी के अलावा उसकी सिक्यूरिटी का भी पूरा ध्यान रखती है अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आये तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना